चेप्टर कर रहे थे हम हाइड्रोजन चेप्टर में ये नेक्स वीडियो है हमारी हमने करना है हाड़ वोटर हाड़ वोटर क्या होता है जिसमें केल्शियम और मंगनेशियम के सॉल्ट प्रेजन्ट हो जिसमें केल्शियम और मंगनेशियम के सॉल्ट प्रेजन्ट हो उसे के साथ हम ऐसे वोटर को जब सॉप के साथ हातों पे लगाते हैं तो उसकी स्कम नहीं बनती उसकी फार्म नहीं बनती वो क्या बना देता है स्कम बना देता है और फार्म नहीं बनाता है ठीक है तो इससे पता चलता है कि यह वोटर जो है वो वो यह हाड वोटर है ठीक है स्ट students to hard water क्या होता है precipitate with the forms come or precipitate with the soap sop के साथ ये क्या होता है ऐसे hard सा हाथों पर आशे रखता है जैसे something something hard कुछ हमारे हाथों के ऊपर चिपक गया है ठीक है तो ये होते क्या है soap हमें पता है कि sodium stearate होते हैं ठीक है sodium salt होते हैं तो M का यहां मतलब क्या है M का मतलब है हमारे पास जो है वाट इस एम हमारे पास यहां metal है metal calcium or magnesium हो सकता है तो यह hot water बहुत से हमारे लिए नुकसान दायक है bowlers को डिपोज जितना भी अंदर से container होते हैं उनको क्या कर देता है रहे roast खराब कर देता है उनको ठीक है तो harmful है यह तो boiler की जो है उसकी efficiency को कम कर देता है उसके काम को दो तरिक्चे का हमारे पास hardness होती है पानी की एक तो temporary एक permanent hardness नक्स देको students हमारे पास तो heavy water करना है हमने आगी heavy water का मतलब है जिसमें normal hydrogen नहीं है उसमें कौन सा hydrogen है जिसका वेट जिसका वेट h21 it is called deuterium deuterium अलब डी होता है हमारे पास जिसका वेट जिसका मास है टू और atomic number one है मास number two है उसे बोलते हैं deuterium तो heavy water में deuterium present होता है d2o तो यह moderator में यूज किया जाता है electricity बनाने में काम आता है तो बहुत साथी reactions को study करने के लिए helpful है electrolysis और इंडस्ट्री में fertilizer जैसे खादे बनाने के काम आता है ठीक है इसकी property देखें तो इसका molecular mass 20 gram per mole melting point 276.8 Kelvin boiling point 374.4 Kelvin होता है है okay students so next देखो hard water जो sorry जो हमारे पास d2o add heavy water है हमारे पास तो यह heavy water बोला जाता है तो देखो इसकी ice है जो वो नीचे बैठ जाती है क्योंकि यह heavy होता है यह ice उपर नहीं तहार थी क्योंकि यह जे हमारे पास normal hydrogen से नहीं बनी हुई है okay students so next देखो हमारे पास die hydrogen as a fuel के die hydrogen हम कहां कहां use कर सकते हैं एक तो heat और combustion इसकी बहुत ज़्यादा होती है इसलिए इसमें से बहुत सारी energy निकलती है प्रट्रोल में से ज्यादा energy है इसलिए इसको फ्यूल यूज किया जाता है और यह सस्ता भी है hydrogen economy का मदलब है कि यह सस्ता भी हमें पड़ता है इसको ट्रांस्पोर्ट करना एक जगा से दूर्सी जगा लेकर जाना इन दा फॉर्म ओफ लिक्वर्ड अवर गैसे जान के रूप में हम energy को generate करते हैं ठीक है तो इत इस उस इन दा फ्यूल सेल्स जो हमारे पास फ्यूल साल दोते है ना जी जनरेशन ऑफ दा अलक्टिक पार ओके स्टुडेंट्स तो यह था हमारे पास मिस्टे ऊल आपंड अडाई हाइडरोजैं सब्सक्रास असक्श्जन सेकते हैं अबस्ट्र विशस सेल्ट sevent के लिए हैं थार्ड मैं में हमारे पास नूपली में आजिक के लिए हैं और देखो बहुत सारे लक्त्रास हैस स्टाज के लिए वियूबैनल में योज होता है तो ये थे सारे के सारे uses of dihydrogen thank you students